राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं नीलम भट्ट, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब कुशल मंगल होंगे। सरल विधि सरल उपाय में आप सभी का स्वागत है। माघ के महीने में कई त्यौहार पड़ते हैं। उसमें से एक त्यौहार है Basant panchami, जिसमें माता सरस्वती की पूजा होती है। माघ महीने के शुक्ल पक्ष की पंचमी को Basant panchami मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन माँ सरस्वती का जन्म हुआ था, इसलिए इस दिन माँ सरस्वती की पूजा की जाती है। माँ सरस्वती के उपासना का विशेष महत्व है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन माता सरस्वती की पूजा करने से माँ लक्ष्मी और माँ काली यानी माँ गौरी भी प्रसन्न होती हैं। माता सरस्वती की पूजा करने से हर विद्यार्थी, हर व्यक्ति कामयाब होता है, इसलिए माता सरस्वती की पूजा विधिवत हम सभी को करनी चाहिए। हिंदू धर्म में Basant panchami का विशेष महत्व है। वीणावादिनी माता सरस्वती ज्ञान और विद्या और बुद्धि की देवी हैं। जिन बच्चों का मन पढ़ाई में बिल्कुल नहीं लगता है, उनको माता सरस्वती की पूजा ज़रूर करनी चाहिए। देश के हर विद्यालय में, शिक्षण संस्थान में सरस्वती माता की पूजा अर्चना होती है। माता सरस्वती को श्वेता नाम से भी जाना जाता है। Basant panchami का दिन अति शुभ माना गया है, इसलिए इस दिन हर शुभ कार्य बिना विचारे किया जा सकता है। पौराणिक कथा के अनुसार Basant panchami के दिन प्रभु राम और उनके भ्राता लक्ष्मण सीता जी को खोजते हुए माता शबरी के आश्रम इसी दिन पहुँचे थे, Basant panchami के दिन। जिस शिला पर उन्होंने बैठकर शबरी, माता शबरी के हाथों से बेर खाई थी, वह शिला की पूजा Basant panchami के दिन आज बड़ी श्रद्धा के साथ होती है। हर व्यक्ति, हर विद्यार्थी को माता सरस्वती की पूजा जरूर करनी चाहिए। जो भी व्यक्ति माता के चरणों में स्वयं को समर्पित करता है, उनकी पूजा करता है, वह हर क्षेत्र में सफलता के शिखर पर पहुंचता है। इस साल 2023 में Basant panchami 26 जनवरी दिन बृहस्पतिवार को पड़ी है और बृहस्पतिवार का दिन अति शुभ है। इस दिन सरस्वती की पूजा जो भी करेगा उस उसके ऊपर माता सरस्वती की अति कृपा होगी। तो आइए माता सरस्वती की पूजा इस तरह से करें कि उनके आशीर्वाद से व्यक्ति का जीवन धन्य धान और वैभव से भर जाए। जय माता सरस्वती।
यहाँ पे मैंने माता रानी की चौकी पीले वस्त्र से सजा ली है और आसन भी लगा लिया है, जिस पे बैठ के मैं पूजा करूँगी। इसके बाद में मैंने यहाँ पे माता रानी की फ़ोटो रखी है। आपके पास मूर्ति हो तो आप वो भी रख सकते हैं। एक कलश मैंने लिया है, यहाँ गौरी गणेश मैंने लिया है, जिसको पान के पत्ते पे स्थापित किया है और इनको मैंने कलावे से लपेट दिया। आप जैसे देख सकते हैं गणेश जी को कलावे से मैंने लपेट दिया है। इसके बाद में एक दीपक लिया है प्रज्वलित करने के लिए, हमारे श्रीमद् भगवत गीता है और मैंने यहाँ पे कुछ सामग्री ले रखी है पूजा के लिए, जैसे चार पान मैंने लिया है, कलावा, जनेऊ, फूल लिया है और लोटे में जल ले लिया है, चंदन ले लिया है और पीली चुनरी ले ली है। मैं यहाँ पर दीप को प्रज्वलित कर लूँगी, क्योंकि जो दीपक है ये हर एक पूजा का साक्षी होता है। जिस तरह आप अग्नि को साक्षी मानते हैं ये उसी का प्रतीक है। यहाँ मैंने जोत को प्रज्वलित कर लिया है। इसके बाद मैं स्नान करवाऊँगी। मैंने माता रानी को स्नान करवा दिया है। फिर हम दीपक को स्नान कराएंगे, दो बार करवाना है हमें। इसी प्रकार हमें गौरी गणेश को दो बार स्नान करवाना है। और इसी तरह मैंने वरुण देव को स्नान करवाया है, अपने पुस्तक को स्नान करवाया है। स्नान के बाद हम यहाँ पे इत्र लगाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे माता रानी को इत्र लगाएंगे। यहाँ देखिए मैं लगा रही हूँ इत्र माता रानी को। उसके बाद कलश को, गौरी गणेश को लगाएंगे। इसके बाद में यहाँ देखिए मैंने पांच दीपक रख रखे हैं, इनको मैं प्रज्वलित करूँगी। Basant panchami की पूजा में हमें एक अखंड दीप के अलावा पांच दीपक की भी ज़रूरत होती है। यहाँ पे मैंने देखिए मैं इनको धीरे धीरे करके सारे पांचों दीपक प्रज्वलित कर दूँगी। और फिर दीप प्रज्वलित करने के बाद मैं यहाँ चंदन लगाऊंगी। सबसे पहले माता रानी को लगाएंगे। माता रानी को यहाँ पे मैंने चंदन देखिए मैं लगा रही हूँ जहाँ जहाँ, फिर कलश को, दीप को, उसके बाद में गौरी गणेश जी को मैं लगाऊंगी और अपनी पुस्तक को लगाऊंगी। Basant panchami का दिन है इसलिए मैंने माता को पीली चुनरी अर्पित की है। ये देख सकते हैं यहाँ मैंने पीली चुनरी चढ़ाई है। और इसके बाद में मैं यहाँ पे वस्त्र के रूप में गौरी गणेश को कलावा अर्पित करूँगी। अगर आपको वस्त्र मिल जाते हैं तो आप वस्त्र भी चढ़ा सकते हैं। मैं यहाँ पे कलावा का ही प्रयोग करूँगी और मैं यहाँ पे वस्त्र के रूप में कलावा देखिए मैंने यहाँ पे चढ़ा दिया है। गौरी गणेश को, दीपक को, माता रानी को, कलश को हमें सबको चढ़ा देना है। और फिर इसके बाद में हम यहाँ पे पुष्प अर्पित करेंगे। माता रानी को मैंने पुष्प अर्पित कर दिया है, कलश को अर्पित कर दिया है, दीपक को अर्पित कर दिया है और गौरी गणेश को अर्पित कर दिया है। ये देख सकते हैं यहाँ पे। और फिर श्रीमद् भगवद गीता को भी पुष्प अर्पित कर दूँगी। इसके बाद मैं गणेश भगवान को जनेऊ अर्पित करूँगी और जो कुछ भी आपके पास मीठा हो उसका माता रानी को भोग लगा दें। लेकिन ये कोशिश करें कि जो मीठा हो वो लाल कलर में हो या फिर पीला ही हो, क्योंकि Basant panchami के दिन हमें पीला अर्पित करना चाहिए। यहाँ मैंने बूंदी का ले रखा है लड्डू, अपने श्रद्धा अनुसार ले लें। इसके बाद आप फल ले लें, जो भी आपको फल चढ़ाना हो माता रानी को, गौरी गणेश को, कलश को, दीपक को। फिर सारा मीठा इसी प्रकार सबको चढ़ा दें। जिस तरह देख सकते हैं मैंने यहाँ चढ़ा दिया है।
इसके बाद जो हम पान का पत्ता लेके आए थे उसका बीड़ा बना करके लौंग इलायची डाल के माता रानी को अर्पित करेंगे, गौरी गणेश को अर्पित करेंगे, कलश को अर्पित करेंगे, सारे भगवान को अर्पित कर देंगे। इसके बाद हम आरती की थाल सजाएंगे और माता रानी की आरती करेंगे। आप थाल को खूब सुंदर तरीके से सजा लीजिए जिससे कि अच्छी लगे। ये देखिए यहाँ पे मैं आरती कर रही हूँ। आपको जो कोई श्लोक आता हो, जो कोई मंत्र आता हो, जो कोई आरती आती हो माता रानी की कहिए। और फिर आरती को हम यहाँ पे ठंडा कर देंगे और ठंडा करने के बाद में माता रानी को आरती दे देंगे। ये देखिए, आप खुद भी आरती ले लीजिए और माता रानी से मना लीजिए। हे माता रानी, अपनी कृपा बनाए रखिएगा। लक्ष्मी के साथ में माँ सरस्वती का भी होना बहुत ही आवश्यक है। धन होने के साथ ही हमारा बुद्धि विवेक बना रहे। और विद्यार्थियों के लिए भी माता सरस्वती की पूजा अति आवश्यक है, क्योंकि हम बार बार प्रयास करते हैं लेकिन सफल नहीं होते हैं। हमें भक्ति भी करते रहने चाहिए जिससे कि माता रानी का हम पे हमेशा कृपा बनी रहेगी और हम अपने कार्य में सफल हो जाएंगे। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।